आप सबका बहुन बहुन स्वागत हैं शास्वा सत्य परमसत्य के चनल पर जहां पर हर उपाय पुकता और प्रमाणित होता है क्योंकि सत्य सौपरसेंट नगद होता है और सत्य का पावर ही ऐसा है तो आज मैं आपको ऐसा उपाय बताओंगा जिसे करने के बाद आपके जीव किसी को पैसे की जोरत है तो यह साधना जो है चुम्बक की तरह कारे करेगा वैसे भी यह चीज आप मन में गांठ बांध लीजिए कि पुरा का पुरा ब्रह्मान एनर्जी का ही खेले उर्जा और प्रमाणित करवाना चाहें तो मैं सिद्ध करके बता दूँगा क्योंकि सत्य हमेशा सिद्ध और प्रमाण पे चलता है आप उपर पत्थर फेकिएगा वो नीचे धर्ती पे ही आएगा कागज फेकिएगा धीरे से नीचे पे ही आएगा इसे आप सिद्ध कर सकते कि पृत्वी के अंदर गुरुत्वा कर्शन की सक्ति है जो हमारी आखों से दिखाई न करते हैं तो होता क्या है जो उर्जा है जो सक्ति है जैसे आप सक्ति की साधना कर रहें सीव की साधना कर रहें तो सक्ति जो है आपके साथ जुड़ जाती है और वह सक्ति आपको पहचान लेती है आपकी मनोकामना को जान जाती है फिर उसके अनुसार उसे खीचने के लिए शुरू कर देती है अनन्त और असंग के सक्तियां उन वस्तों को खीचने के लिए आपके पास लाने के लिए तैयारी सुरू कर देती है इसे होता है साधना की सुरुवात और साधना की सिध्धी आपको फल की प्राप्ति से होती है इसलिए मैं कहता हूँ यह संपूर्ण ब्र कारेश शफल हो और मनवांचित फल की प्राप्ति हो आप जब साधना करें तो अभी का समय जो है दिपावली का समय आ रहा है दिपावली का समय एक अद्भुत अनंत उर्जा का ब्रह्मान की और विस्तार होता है जिस उर्जा शक्ति से आप अपने मनवांचित फल को प्राप देना है फिर देखिए आपकी सकती आपके लिए किस तरह से कारे करते हैं प्रति दिन आपको अभी प्रारम करना है कम से कम साथ दिनों की क्रिया है दिवाली के आसपास करिए या फिर समय नहीं हो आगे भी हो पीछे भी हो तो भी चलेगा बस आपको इस उर्जा को अपने लि जाते हैं जो भी चीज का संकल्प लिए संकल्प लेकर बैठिए और इसे आपको करना है शुबह शुबह प्राता काल की साधना है कि सुबह अर्था चाहर से च्शह के बीच में इस समय जो तरंग रहता है जो नाथ रहता जो vibration रहता है वह इतना ज्यादा alignment में रहता है कि आप बस उससे जुड़ जाए जुड़ने के बाद आप बस अपने लिए कोई भी मनुकामना मांग दीजिए वह सक्ति जो है ब्रह्मान की उर्जा जो है हर चीज को आपके सामने ला देगा क्योंकि ब्रह्मान के अंदर हर चीज नहीं थे चाहिए प्यार हो पैसा हो घर हो परिवार हो इसी के अंदर आता है पंच महाभूत के अंदर आता है उसी के अधीन है सब चीजे और पंच महाभूत क मालिक शिप सत्य है शिव है तो आपको ध्यान किस चीज की करना है शिव की करना है सत्य की करना है साथ दिनों तक करना है और मनुवानचित फल को प्राप्त करने के लिए एक गिलास पानी लेकर संकल्प करना है फिर शमतकार शिव का देखिए किस तरह से आपका मुनू